बच्चो अब इसमें रोईणी दादी के पास ही थी तो वो कहती हैं कि दादी फिर भी काफी सस्ती दे रहा है तो सस्ती दे रहा है तो आप चार पैसे की ले लो और उन्हें पैसे दे देती है मिठाई वाला अपना मिठाई गिन्य लगता है दो चार ही पैसे दे दो यानि अभी भी जादी मोल भाव पे कर रही है बच्चो देखो अब वो क्या कह रही है अच्छा पचीस ही नहीं तो बीस ही दे दो अरे हाँ मैं बुढ़ी हो गए ना मैं मोल भाव कहां से कर पाऊंगी अब मुझे जादा करना आता भी नहीं है मतल़ यहाँ पर अपनी बिद्धा वस्था का हवाला दे के वो कह रहे हैं कि मतल़ मुझे बीस रुपे की बीस ही दे दो सोला आने में सोला यहीं सोला पैसे में आप वोजे बीस दे दो तो जिसके रेवियर वो मना कर देता है और कहता है कि नहीं मैं इससे जादा नहीं दे सकता कहते हुए दादी के पोपले मुझे से जरा से मुस्कुरहाट फूट निकले पोपले कार्थ होता है बच्चों जैसे जब बुजब हो जाता है तो उनकी चमडिया थोड़ी लटक जाती है और जैसे अब आपके घर में भी दादी बाबा होंगे तो उनके देखिए चेहरे कुछ दादियों के जैसे दाद भी पूरे गिर जाते है तो उनका मुझे से हो जाता है तो उसी पोपले से वो क्या करती है उस चेहरे से वो मुस्कुराती है कि देखो मैं मोल भाव कर रही हूं वो सकता है बात बन जाए और मुस्कुरा देती है ये बोलकर रोईनी ने दादी से कहा की मिठाई वाले ने उत्तर दिया पहली बार नहीं और भी कई बार आ चुका हूं रोहनी चिक की आड़ ही से बोली पहले यही मिठाई बेचते हुए आय थे या कोई और चीज लेकर अर्थार बचो यहां पर जब दादी मोलभाव के साथ मुस्कुराती हैं तो मुस्कुराने के साथ यहां रोहनी दादी से कहती है कि दादी जड़ा आप इनसे पूछिए कि क्या ये इसी शेहर के हैं या इससे पहले भी यहां आये हैं यहां पर पहली बार आये हैं यहां के निवासी तो नहीं अर्थार उसे ये तो पता है कि क्योंकि जो स्वर था वो स्वर पहचान और दादी से ये सारी बात रोहनी करती है दादी ने इस कथा को दोहरानी के चेश्ठा की थी यानि अब वो पर्दे की आण से रोहनी कह रही है और वो दादी को कह रही थी लेकिन चूंकि मिठाई वाला भी बैठा हुआ है तो जब तक दादी उसकी बात को दोहरा पाती तब मिठाई वाला बोल देता है और वो कहता है कि पहली बार नहीं मैं कई बार आ चुका हूं अर्था चेश्ठा का आर्थ होता है कि मतब व्यक्त करना या इच्छा जानने की इच्छा करना तो इसके ये इसाब से बच्चों कि दादी के उस कथां को दोरानी के चेश्ठा यानि उसकी इच्छा करी रही थी वो कि मतलब चेश्ठा यानि कि कोशिस करने जाही रही थी कि तब-तब मिठाई वाले ने कहा कि नहीं मैं पहली बार नहीं और भी कई बार आ चुका हूँ रोईनी ने पर्दे की आड़ से ही बोला या पहले यही मिठाई बेचते वे आये थे या कोई और चीज लेकर यानि पर्दे की आड़ से रोईनी उस मिठाई वाले सा बात कर रही है कि आप पहले मिठाई बेचने ही आये थे इसके पहले और भी कोई चीज बेचने आये हैं या पहली आप मिठाई बेचते थे तो रोईणी तो मिठाई वाला हर्ष संचय और विस्मारी भाव में डूप कर बोला इससे पहले मूरली लेकर आया था और उससे भी पहले खिलावने लेकर अठार बच्चों यहां पर मिठा बाई बाले ने पहले तो खुश होता है मतलब हर्ष का आर्थ होता है कि खुश रसन होना संशे होना यानि कि आशंका यानि किसी इसी किसी गलत चीज का अनुमान जब हमें होता है यह हम किसी चीज पर संदेह करते संचय का शंशे का आर्थ होता है संदेह होना और विस्मया दियानी का अर्थ होता है कि विचार में पड़ जाना या उस चीज को सोचना विसमें आश्चेर पुर्रक सोचना भी होता है विच्छो तो यह तीनों भाव उस मिठाई वाले के अंदर इस नाते से आते हैं क्योंकि वह कहता है कि नहीं मैं इससे पहले मुदली वाला और उसस कह देती है मतलब मिठाई वाला यह कह भी देता है कि मतलब मैं इससे पहले मुदली बेचता था और उससे पहले मैं खेलोनी बेचना आया करता था तो बच्छो यहाँ पर जो शंका में या जिस शंका में रोहिनी थी दादी के माध्यम से वो सारे प्रस्णव सवाल जवाब करती है लेकिन इसी के साथ बच्चों यहां पर वो अपनी शंका को मिटाने के लिए कि मतलब आप पहले इस चहर में थे या नहीं थे और उसके बाद आप यहां पहली बार आए हैं या इससे पहले भी आ चुके हैं क्योंकि उस स्वर को रोहिनी पहचानती थी और आज बहुत करने के लिए वो प्रश्न के प्रश्न पुछती है और सभी प्रश्नों में जब तक दाजी उस चीज को दोहरा दी उसकी बातों को तब तक वो क्या कहता है तब तक मिठाई वाला खुद ही कहता है कि नहीं मैं इससे पहले भी कई बार यहां आ चुका हूं तो इस पर भी व पर जो मिठाई वाला है वो खुश भी होता है वो शंका में भी पढ़ जाता है और वो आश्यर में भी पढ़ता है यह तीनों चीजे उसके सामने इसलिए प्रकाट होती है क्योंकि अब वो अपने उस बात को रखने जा रहा था वो खुश भी होता है कि मतलब लोग अभी मुझे याद रखते हैं मुझे मुझे याद रखा जाता है खुश होता है हो संचे इसलिए इतने समय के बाद और यह प्रशन किसी ने पूछा है तो इस नाते से इस थोड़ा संका होती है कि ऐसा प्रशन क्यूं पूछ गया और फिर वह आश्यर में भी पढ़ता है कि आज इतनी सारे बाते एक साथ पूछी जा रही है तो क्या बात है तो इसलिए वो हर एक भाव के साथ अपनी चीजों को व्यक्त करते हुए कहता है कि नहीं मैं इससे पहले मुर ली और उसके पहले खिलोने बेचने आया करता था तो ये सारी शंका को मतलब अब रोहनी की पूरी की पूरी शंका को उसने यहाँ पर समाप्त कर दिया है और समाप्त करने के साथ ही उसने अपने आने की पहले भी अपनी बाते उसने बता दी है कि पहले ही ये वही मिठाई वाला है जो पहले खिलोने बेचता था ये वही मिठाई वाला है जो उसके बाद मुर लिया बेचता और आज ये वही मिठाए वाला जो अब वो मिठाई दे चाहा है